दोस्तों इनकम टैक्स की जो नई सेक्शन 194Q जो कि 1 जुलाई 2021 से एप्लीकेबल है, तो काफ़ी सारे टैक्स प्रैक्टिशनर, टैक्स कंसल्टेंट या फिर अकाउंटेंट लोगों को काफ़ी ज़्यादा परेशान करके रखा हुआ है। परेशान इस बात के लिए करके रखा हुआ है भी जो 194Q section के तहत जो सेलर का TDS Deduct करना है वो कौन सी अमाउंट पे करना है, यानी कि जो Purchase Invoice आएगा उस Purchase Invoice में जो गुड्स की जो टैक्सेबल वैल्यू होगी उस पर TDS Deduct होगा, या फिर जो Purchase Invoice की नेट वैल्यू है यानी कि आफ्टर जीएसटी, जीएसटी इंक्लूड के बाद में जो नेट अमाउंट है उसके ऊपर TDS है जो डिडक्ट करना होगा। तो दोस्तों आज की इस वीडियो हम कुछ ऐसे प्रैक्टिकल व्यू से इस बात को समझेंगे भी हमें जो 194Q के तहत जो TDS Deduct करना है वो कौन सी अमाउंट पे करना है। हालांकि इसके अभी तरफ गवर्नमेंट की तरफ से इसका कोई क्लेरिफिकेशन अभी आया नहीं है भी आपको जो TDS Deduct करना है वो कौन सी अमाउंट पे करना है। लेकिन आज की इस वीडियो को देखने के बाद I hope कि सारे आपके कंफ्यूजन दूर हो जाएंगे और आपको ये भी पता चल जाएगा भी हमें 194Q section के तहत कौन सी अमाउंट के ऊपर TDS Deduct करना होगा। तो दोस्तों सारी वीडियो प्रैक्टिकली रहने वाली है, इसलिए इस वीडियो को आप एंड तक कंप्लीट जरूर देखना। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक करने के साथ साथ दोस्तों में शेयर भी कर देना। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कीजिए ताकि हमारी आने वाली हर नई नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मोहन सुतार और आप सभी दोस्तों का हमारे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। तो शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो दोस्तों जैसा कंफ्यूजन अभी 94Q section में हो रहा है, सेम यही कंफ्यूजन 1 अक्टूबर 2020 को जब नया सेक्शन 206 सबसेक्शन 1H लागू हुआ था, यानी कि TCS on sale, तब भी सेम यही कंफ्यूजन पैदा हो रहा था भी हमें जो TCS कलेक्ट करना है अपने बायर से वो कौन सी अमाउंट पे करना है, उस सेल की नेट वैल्यू पे करना है या फिर उसके प्रोडक्ट के जो टैक्सेबल वैल्यू है उन पर करना है। तो ये सारा कुछ आज हम इसी वीडियो में डिस्कस करेंगे, क्योंकि हमें 206 सबसेक्शन जो TCS on sale वाला सेक्शन था उसका तो सारा मैटर अब क्लियर हो गया है, क्योंकि उस पर हमें पता लग गया कि जो भी हमारे पास इनवॉइस आए थे वो विद जीएसटी इंक्लूड अमाउंट के ऊपर TCS है जो कलेक्ट हो रहा है। और 194Q के सेक्शन में क्या होगा इस बात को भी हम प्रैक्टिकली समझेंगे। तो दोस्तों गवर्नमेंट का रूल क्या कहता है कि अगर आपने किसी पर्टिकुलर एक पर्सन के साथ आपने 50 लाख रुपए की ज़्यादा की आपने ट्रांजेक्शन करी हो तो, और आपकी फाइनल प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर के दौरान आपकी जो टर्नओवर है वो 10 करोड़ से ज़्यादा की रही हो तो आपके ऊपर ये जो एप्लीकेबल है 194Q की सेक्शन वो लागू हो रही है। और ये सेम यही कंडीशन उस वक्त भी थी, उस वक्त ये सेलर पे थी और 194Q की कंडीशन में ये बायर पर अब लागू हो गई है। तो एक बात तो हम ये कह सकते हैं भी दोनों की जो कंडीशन है वो बिल्कुल सेम सेम है। अब हम बात करते हैं कुछ एग्जाम्पल की। जो लोग कंफ्यूजन हो रहे हैं भी जो TDS Deduct होगा वो टैक्सेबल अमाउंट पे होगा। अब वो टैक्सेबल अमाउंट किसको समझ रहे हैं, तो काफ़ी सारे लोगों ने अलग अलग वेबसाइट पे जाके इसको रिसर्च किया तो काफ़ी सारे एग्जाम्पल भी उनको मिले। जो एग्जाम्पल उनको मिले तो एग्जाम्पल में उनको काफ़ी सारे एग्जाम्पल में उनको ये सब देखने को मिला टैक्सेबल अमाउंट।
तो ये टैक्सेबल अमाउंट है जो सबसे ज़्यादा कंफ्यूज कर दिया उन लोगों को भी। अब जो TDS Deduct होगा वो भी टैक्सेबल अमाउंट पे होगा, न कि परचेज की नेट इनवॉइस पे। तो दोस्तों आपके सामने मैं एक बात क्लियर कर दूं कि आप ये जो एग्जांपल देख रहे हो या आपने कोई एग्जांपल देखा होगा उसके अंदर आपको सामने कुछ इस तरीके का टैक्सेबल अमाउंट वर्ड लिखा होगा, तो आप उस पर एक बात जरूर ध्यान रखिएगा, उसके अंदर कोई टी मतलब जीएसटी का कोई वर्ड नहीं लिखा होगा। आप इसी एग्जाम्पल में देख रहे हो, यहाँ पर जो एग्जाम्पल बताया गया है ये सारा का सारा एग्जाम्पल 194Q सेक्शन में जो लागू होने वाला है उसी के ऊपर ही बताया गया है। यहाँ पर ये नहीं बताया गया भी आपने कोई जीएसटी का सेल इनवॉइस कैसे बनाना है, जीएसटी का कोई वर्ड नहीं है। यहाँ पर टोटल जितना भी एग्जाम्पल में बात हो रही है वो सारी की सारी इनकम टैक्स पर्पज से बात हो रही है। अब यहाँ पर आप देख रहे हो भी टैक्सेबल अमाउंट। अब टैक्सेबल अमाउंट की अगर बात करें, यहाँ पर दिखा रहे हो भी इंडियन रुपीज सिक्सटी लाख, पचास लाख रुपए माइनस किया हुआ है, तो यहाँ पर जो अमाउंट बच गई वो दस लाख रुपए है। और इस दस लाख रुपए के हिसाब से सेक्शन वन नाइन क्यू तक जो TDS Deduct होना है वो जीरो पॉइंट वन परसेंट के हिसाब से, यानी कि टोटल अमाउंट बनेगी TDS की वो एक हजार रुपये बनेगी। अब ये यहाँ पर आप जो टी टैक्सेबल अमाउंट का ये जो वर्ड देख रहे हो, ये वर्ड, और अगर आपने किसी सेल इनवॉइस पे ये चीज वर्ड देखा होगा टैक्सेबल अमाउंट, तो इन दोनों वर्ड में बहुत डिफरेंस है। अब ये जो आप अभी जो स्क्रीन पर आप ये जो वर्ड देख रहे हो टैक्सेबल अमाउंट का, ये जीएसटी पर्पस से टैक्सेबल अमाउंट का वर्ड दिया हुआ है। और आपने इस टाइप के अगर कोई जहां पर 194Q सेक्शन की बात हो रही हो या फिर 206 सबसेक्शन 1H की बात हो रही हो और वहां पर आपको टैक्सेबल अमाउंट अगर वर्ड देखने को मिल रहा है, तो ये जो वर्ड यूज किया गया ये इनकम टैक्स पर्पज से वर्ड यूज किया गया, न कि जीएसटी के पर्पज से किया गया है। तो एक बात तो आपको ये क्लियर हो जानी चाहिए, यानी कि ये जो टैक्सेबल अमाउंट है ये इनकम टैक्स की टैक्सेबल अमाउंट है, न कि जीएसटी की। अब इनकम टैक्स की टैक्सेबल अमाउंट कौन सी होती है, जिसके ऊपर टैक्स लगना है, और जीएसटी के अंदर टैक्सेबल अमाउंट कौन सी होती है, जिसके ऊपर जीएसटी अभी लगना है। तो दोनों में अलग अलग ये डिफरेंस हो गया। अगर हम बात करें इस इनवॉइस को अगर हम प्रैक्टिकल व्यू से देखें तो ये इनवॉइस है, और इस इनवॉइस की अगर हम बात करें तो इसकी जो नेट अमाउंट है इनवॉइस की वो पिचहत्तर लाख रुपए की है, और टैक्सेबल वैल्यू इसकी ये है तिरसठ लाख पचपन हज़ार नौ सौ बत्तीस रुपये और बीस पैसे की। तो अगर हम इसी इनवॉइस को अगर मान के चलें भी, ये अगर ये इनवॉइस हमारे पास आता है तो हम इसको 194Q की सेक्शन के तहत इस इनवॉइस को हम किस नज़रिए से देखेंगे, यानी कि कौन से अमाउंट पे TDS Deduct होगा। तो दोस्तों सबसे पहले हम एक बात क्लियर करते हैं भी गवर्नमेंट ने ये जो क्लेरिफिकेशन दिया है वो ये दिया भी आपने पर्टिकुलर एक पर्सन के साथ 50 लाख रुपए से ज़्यादा की ट्रांजैक्शन आपने करी हो तो आपको TDS Deduct करना है। तो लेकिन वहां पर ये तो कोई अभी मैटर क्लियर नहीं हुआ भी आपका टोटल प्रोडक्ट टैक्सेबल होना चाहिए या प्रोडक्ट आपके टैक्स फ्री होने चाहिए। अब मान लीजिए अब इस इनवॉइस में, अब ये तो चलो मान लीजिए हमने ये टैक्सेबल प्रोडक्ट है, अगर ये प्रोडक्ट टैक्स फ्री होता तो टैक्स फ्री होता। तो अब यहाँ के इसकी जो वैल्यू है वो भी यहाँ पर पिचहत्तर लाख आनी थी टैक्सेबल वैल्यू में, और नेट वैल्यू में भी पिचहत्तर लाख रुपए की आनी थी। तो अब इस पिचहत्तर लाख रुपए से अब मान के चले हमने ये फर्स्ट डील करी है, तो हम इसमें से पचास लाख रुपए को माइनस करेंगे तो अमाउंट बचती है पच्चीस लाख रुपए की। और उस पच्चीस लाख रुपए के हिसाब से अगर ये हमारी कंडीशन लागू होती है तो हम पच्चीस सौ रुपये का TDS है जो पार्टी से डिडक्ट करेंगे। तो अब एक मैटर तो यहाँ पर हो गया, अभी इसमें भी कोई जीएसटी का तो कोई रोल रहा ही नहीं, ठीक है। सेकंड बात, अब गवर्नमेंट ये बात भी बोलती है भी आपने अगर आपके ऊपर TDS की ये मतलब कंडीशन लागू होती है तो अगर आपने चाहे पार्टी को डेबिट पहले किया है, यानी कि डेबिट का मतलब आपने उस सप्लायर्स के जो पेमेंट आपने एडवांस कर दी है उस सामान के अगेंस्ट में, तो भी आपको TDS है जो डिडक्ट करना पड़ेगा। या फिर आपने पार्टी को क्रेडिट पहले कर दिया, यानी कि आपने अपनी बुक्स ऑफ अकाउंट्स में Purchase Invoice की एंट्री पहले कर दी है, पेमेंट के बाद में करोगे तो भी आपको TDS Deduct करना पड़ेगा। अब मान लीजिए अगर हम इसी इनवॉइस की बात करें, भी ये जो इनवॉइस हमारे पास है पिचहत्तर लाख रुपए का, अब मान लीजिए इस पिचहत्तर लाख रुपए की अमाउंट हमने दो जुलाई दो हज़ार इक्कीस को कर दी और इसका इनवॉइस अगस्त मंथ में आएगा। इस बात को थोड़ा सा हम प्रैक्टिकल व्यू से देखेंगे भी, यानी कि दो जुलाई को हमने पेमेंट कर दी है, इनवॉइस इसका अगस्त मंथ में आएगा, पिचहत्तर लाख रुपए का इनवॉइस आना है, पिचहत्तर लाख रुपए की हमने पार्टी को पेमेंट है जो पहले कर दी है। तो हम गवर्नमेंट कहती है भी अगर आपने पेमेंट पहले कर दी है तो भी आपको TDS Deduct करना पड़ेगा। तो हम इसमें से अगर पचास लाख रुपए का अगर माइनस करते हैं तो पच्चीस लाख रुपए बचेंगे। तो पच्चीस लाख रुपए के हिसाब से हमने पच्चीस सौ रुपए की एंट्री हमें उसी पेमेंट एंट्री के साथ में ही करनी पड़ेगी। यानी कि अब जो हमें पेमेंट जो कर रहे हैं वो पच्चीस सौ रुपये काटने के बाद में हम उस पार्टी को पेमेंट करेंगे। तो हमने पेमेंट तो पहले ही कर दी, यानी कि पिचहत्तर लाख रुपए का इनवॉइस आएगा और हमने पीछे इसी अमाउंट के आधार पे हमने TDS Deduct भी कर लिया। तो इसका मतलब हमने ऑलरेडी नेट अमाउंट पे पहले TDS Deduct कर लिया। तो अब यहाँ पर भी इसका कोई इस टैक्सेबल वैल्यू का कोई जिक्र नहीं रहा। तो सेकंड पॉइंट से हमने इस बात को हम समझ सकते हैं। और तीसरा पॉइंट हम ये भी समझ रहे हैं कि जो टीसीएस अभी एप्लीकेबल हो रहा है इनवॉइस पे जो लग के आ रहे हैं वो भी विद जीएसटी अमाउंट, यानी कि इनवॉइस के सेल इनवॉइस की जो नेट वैल्यू है आफ्टर जीएसटी उसके ऊपर ही टीसीएस एप्लीकेबल हो रहा है। तो इसका मतलब उस सेक्शन में भी जीएसटी इंक्लूड है। तो हम इसको ये मान के चल सकते हैं जब 194Q के सेक्शन में और 20 सेक्शन की जो कंडीशन है वो सेम है, तो हो सकता है जो TDS Deduct करने की जो कंडीशन है वो भी दोनों में सेम हो सकती है। हालांकि अभी भी हम इनका गवर्नमेंट का इंतजार करेंगे, इस मैटर पे जो गवर्नमेंट का क्लेरिफिकेशन आएगा उसको भी हम और रीड करेंगे। लेकिन जहां तक अगर हम इसके प्रैक्टिकल व्यू से बात करें जो अभी तक हो गया है, पहले इसी सेक्शन से मिलते जुलते सेक्शन में जो अभी तक TDS एप्लीकेबल हो रहा है वो भी नेट अमाउंट पे ही हो रहा है। तो TDS है या फिर टीसीएस है, हम दोनों को एज ए इनकम टैक्स का ही हम पार्ट मान रहे हैं। तो अगर आप इसने भी इस टाइप का कोई एग्जांपल अगर आपने देखा हुआ है, वहाँ पर आपने टैक्सेबल अमाउंट को अगर वर्ड यूज किए तो आप इसको as a income tax purpose से इसका वर्ड को समझे भी, ये टैक्सेबल अमाउंट है वो इनकम टैक्स का वर्ड है, टैक्स इनकम टैक्स की जो टैक्सेबल अमाउंट बचेगी। और यहाँ पर ये स्पष्ट रूप से लिखा हुआ भी है कि अगर हम 60 लाख में से 50 लाख रुपए का अगर हम माइनस करेंगे तो 10 लाख रुपए बचेगा और इस 10 लाख रुपए में 0.1% के हिसाब से इसका TDS Deduct होगा। आप इसको ये मत समझिए भी ये जो टैक्सेबल अमाउंट का जो वर्ड दिया गया ये जीएसटी का है, यानी कि ये जीएसटी वाला टैक्सेबल अमाउंट वर्ड है, ये इनकम टैक्स का वर्ड है, क्योंकि इस एग्जांपल में कहीं पे भी जीएसटी का वर्ड नहीं है, सारा का सारा 194Q के सेक्शन के बारे में अच्छी तरीके से एक्सप्लेन किया हुआ है। अब 194Q सेक्शन की एंट्री को हम टैली प्राइम सॉफ्टवेयर में प्रैक्टिकल तरीके से कैसे करते हैं, इसकी एंट्री हमने टैली सॉफ्टवेयर में पहले से हमने करके बता दी है आपको। कौन कौन से फीचर्स आपको इनेबल करने हैं टैली प्राइम सॉफ्टवेयर में वो भी आपको बताया हुआ है। तो I hope कि आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को जरूर मिला होगा। आपकी इस 94Q सेक्शन के बारे में कौन से अमाउंट पे TDS Deduct होगा, आपकी क्या राय है वो भी आप हमें कमेंट करके जरूर बताना। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक देके जरूर जाना। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ।